जै हो महावीर बलवान रगुबर के प्यारे हनुमान दुष्टों का करते हो अन्त भक्तों के संकट हर लेते जीवन मंगल मय कर देते बलबुर्धी वीद्या के निदान श्री राम की तुम हो शान बजरंग को जब भूख सताए सूर्य को दातों तले दबाए समझे आप कोई फल है लाग। सूर्य का मुख में हुआ बुरा हाल अंधकार ने डाला डेरा तीनों लोक में छाया अंधेरा देव तदनुझ मनुझ घबराए नहीं राशनी दिख नहीं पाए सूर्य को जब बकडे हनुमान राहु भागा बचा कर जान इंद्र से सारी बात बताए देव राज को गुसा आया इंद्र निमारा वज्र चला के कपि मुर्छित होगी रेधरा पे सूर्य को मुख से बाहर लाए इंद्र देव अंधकार मिटाए बज्रंगी का हुआ बुराहाल पवन देव पहुचे ततकाल पुत्र का देखे जब बुराहाल दो जित हो करती हर काल माता अंजनी तोडी आई घायल पुत्र को गोद उठाई रो रो कर कर ले बुराहाल बुली कोले आख मेरे लाल रुकी हवा सभी जन घब राए सास कोई भी ले ना पाए ब्रम्हा विश्णु महेश को लाए सभी देव संग इंद्र देवाए सभी पवन को लगे मनाने पवन किसी की एक नमाने बोले पुत्र को किसने मारा मुर्चित पड़ा है मेरा दोलाला पवन तनय संकट हरण मंगल मूरति रोप राम लखन सीता सैत रिदय बसं सुर्भोप इसको अगर होश ना आए स्रिस्टी में कोई बच ना पाए हनुमत पे ब्रह्मा रखे हाँ सभी देव चौके एक साथ हनुमान जी होश में आए सभी देव ताफूल बरसाए पवन देव जी माने कहना चुरू हो गया हवा कबनना हनुमत को मिली शिव से शक्ति विश्णों दे दिये अपनी भक्ति अस्त्र शास्त्र कोई करे न काम वजरंगी पे हो गनिश्काम इंद्र ये सारी बात बताया बालक पे मैंने वजर चलाया हनुमे वजर किया संधान इनका नाम रह गानुमान महावीर हुए अति बलवान बजरंगी हो गए हनुमान सब के समस्या का समाधान संकट मोचन है हनुमान जो भी इनका धरते ध्यान उनका सदा मोत कल्यार रिश मुक परवत पर कपी आए जहां पे वे सुग्रीव को पाए दुष्ट बाली के डर के मारे सुग्रीव पिर पे मारे बाले बाली भंग किया रिशी का जाप रिशी ने उसको दिया था शाप जिस दिन रिश मुक पर तू आए तेरी मृत्य कोई रोक नपाए रिशी वर का शापित अस्थान जहां न जाए बाली बलवान बल बुधी बीद्या के निधान सुख्रिव से वही मिये हनुपान काटे न कटते दिन और रैन सीता बिन थे राम बेचैन प्रिश मुक के जब सन मुक आए दूर से देख सुखरिव घबराए संकट मोचन मेरे प्रभू संत करे गुणगान भक्तों की रक्षा करते महावीर हनुमान सुख्रिव कहे सुनो हनुमान दो युवक दिख रहे अनजान हनुमत जाकर पता लगाए माली ने तो नहीं भिजवाए गर दुश्मन हो तो करना इशारा यहां से हम कर लेंगे किनारा दूर जाके कहीं चिप जाएंगे अपने कान बचा पाएंगे धरे ब्रामन का वेश हनुमान पहुचे जहां थे क्रिपानी धान प्रभु की शरण में शीश जुकाए उचे आप यह तैसे आए श्री राम परी चैबत लाए सीता हरण की घटना सुनाए चरण पकड बोले हनुमान आप क्यों भटक रहे भगुमान राम जी से बोले हनुमान चरणों में दे दो अस्थान धन्य हो जाएगा येता तुझे रखना सदा अपने पास अनुमान की देख के भक्ती राम प्रभु दिये अनुपम शक्ती राम लखन को कांधे बिठाए अनुपत ले रिशि मुख पर आए सुग्रिव को भगवन से मिलाए दोनों में मित्रता कराए शुग्रिव अपना हाल सुनाया राम प्रभु ने गले लगाया सुग्रिव हित बाली को मारे सुग्रिव को कष्टों से उबारे किश्किंधा का नरेश बनाए दित्र कराच विशेक कराए सीता माता की सुधिलाने हनुमान चले पता लगाने आ गए सभी समंदर पास दूरी देख हो गहे निराश देख समंदर दहल गया दिल चोडाई थी आठ सो मिल पिकट समस्यान खडी थे पवन पुत्र अंजनी दुलारे रघुबर के प्रियदास भूत प्रेत बाधा हरे करे दुखों का नाश बाला पन के रहस्य को खोले जामवंत हनुमान से बोले पवन तनय बल पवन समाना आचुप साभी रहा बल बोला बन के दो तुश्री राम का जाओ सीता मा का पता लगाओ जब तैयारी किये हनुमान आस में पहुँचे प्रिपाहिदास दे अंगुठी बोले भगवान मेरी बात सुनो हनुमान सीता को अंगुठी ये दिखाना तिर अपना परिछे बत लोना सीता तुम्हें लेगी पहचान सीता में है मेरी जान सीता से कहना मेरा हान मिलने बिना मैं हूँ बियान मैं जल्दी लंका आऊंगा उनको वापस ले आऊंगा रावन ना बचने पाएगा मेरे हाँ पमारा जाएगा श्री राम से आग्या पाए धीशन गर्ज न कपी लगाए अनुमत बोले जै श्री राम इल गए सभी घरा और धाम उड़ते जा रहे कफिला गतात गर्ज न करते बारं बात देवताओं ने किया विशार अपिक प्रति प्यासे सबार निशिचरों से घिरिलंका सारी जिसमें था रावन दुराचारी कैसे निपटेंगे ये अकेले इन की जरा परिक्षा ले ले सभी देव सुरसा को बुलाए जो नागों की माता कहाए बोले हम लोगों की है एक्षा जां कर लो हनुमत की परिक्षाओं सुरसारा क्षा सिरूप बनाए हनुमान के सामने आई सुरसा बदन पैठि विस्तारा आज सुरन मोही दीन अहारा अजर अमर है आप सदा महावीर बलवान कल युग में भी भक्तों का आप करे कल्यान तुमको खा कर भूख मिटाओं सामने या आहार बनाओं रामकार्य कर जब मैं आओं तुग ही तेरे मुख में सवाओं सुरसा बोली तुम्हें खाओंगी छोड़ूंगी तो पच्चताओंगी चलेगा ना तेरा कोई बहाना मुश्किल है तेरा बचते जाना जस जस सुरसा बदन बढ़ावा ता सुद गुन कपी रूप दिखावा सोयो जन सुरसा मुख के ना अतिला गुरूप पवन सुख लीना मुख प्रवेश कर बाहर आये सुरसा की शरण में शीश जुकाये बोली सुरसा थी देवों की एच्चाओंगी ने आई थी तेरी परिक्षाओंगी बलबु दिवेद्या के हो भंडार तुमसे कोई पाए न पाथ यहां से अब तुम हनुमत जाओ रामिकार करी वापस आओ बहती शीतल मंद बयार कपी कर गए समंदर पाथ कपी लंका में किये परवेश अति शुक्ष में धारने किये भेश मच्छर का प्रभु रूप बनाए स्वर्ण महल के द्वार पे आए जैसे ही अंदर गए हनुमान लंकिनी उनको गई पैरचान लंकिनी बोली बता है कौन शुप चाप क्यों खड़े हो मौन नर बा नर मुर नित्य आहारा सुन प्रोधित भैपावन कुमारा तब बज रंगी की ये प्रहार सहना पाई लंकिनिवार खून से लथ पथ हुई बेहोश थोड़ी देर में आई होश लाल लंगोटा लाल ध्वजा मांजनी के लाल लाल सिंदुर तन फेसो है लाल तिलक लिये बाल बोली तुमको गई पहचान राम दूत हो तुम हनुमार वीर कपी से लंकिनी बोली दिल दे के अपनी खूली ब्रह्मा मुझे को ये बात बताए या दिवानर तुझे मार किराए लंका नगरी बच नहीं पाए रामड का सर्व नाश हो जाए सिया की खोज में लगे हनुमान घोर अंधेरा महल सुन सान राम नाम जप पड़ा सुनाई सुनकर जपित हुए का फिराए निश्चे निश्चर निकट निवासा इहां कहां सर्जन करवासा कौन है जो जपता है राम वही बनाए का मेरा काम वीभी शन की कुटिया में आए जहां राम का नाम सुनाए वीभी शन को गले लगाए सीता मा का पता मुपाए अशोक वाटी का मेक पियाए दुख मैं सीता मा को पाए राम राम वो रटती जाए नेनन से रही नीर वहाए देख विकल भयो विरहनो मान संकट मोचन क्रिपानिधा भीरे से मोद्रिका गिराए अपना पर चैमा को बताए राम की सारी कथा सुनाए सीता को वेश्वास दिलाए शिग्र ही राम प्रभू आएंगे आपको अंग्रा ले जाएंगे सीता मा ने दिया वरदान अजर अमर हो वीर बलवान सीता मा से पावरदान घरज न करके चले हनुमान अशोक वाटी का पल में उजाडे अक्षय कुमार को कपी संहारे मेघनाथ ब्रह्मास्त्र चलाया आंध कपी को मेहल बिलाया संतों की रक्षा करे दुष्टों का संहार सदा ही मंगल मय करते प्रिय है मंगलवार बीस भुजा दस शीश करामन अती भयानक रूप डरामन फिर भी नहीं डरे हनुमान असुर मत कड़ सीनागान बोला क्यूं अक्षय को मारा अशोक वाटिका को क्यूं जाडा बानर तुम लगते हो दंद तुमको अभी में धूंगा डंड चुप चाप क्यूं खड़े हो मौन बोल दिबंदर है तू कौन राम प्रभू मेरे दिल में रहते अनुमान मुझे को सभी किरते श्री राम का मैं हूं दूर मांजनी पिता पवन का सूर भूख लगी सो फल मैं खाया अक्षे रोका तो मार गिराया तू है पापी अत्याचारी हरन किया प्रभु राम किनारी आदर सहित सिया पहुचाओ रभू राम की शर्र ने जाओ रामण हनुमत पे गुस्ताया मारने का आदेश सुनाया तभी विभी शन सभा में आए भाई रामण को समझाये बोले विभी शन सुन लो घ्राता आप है सभी नितियों के ग्याता प्राण दूत का आप न लीजै बात विभी शन का मन भाया रामण ने आदेश सुनाया इसकी पूछ में आग लगाओ अती व्रिहद कपी रोप बनाए राक्षस पूछ में आग लगाए हाहा कार किये नर नारे उलट पलट लंका कर जारे लंका में कपी बजाए डंका धो धो कर जलने लगी लंका वापस अशोक वाटि काए शीता को सभी बात बताए भगतों के ग्रह दोश भी दूर करे हनुमान शनी देव पीचा छोड़े जोजप जया हनुमान सीता से बोले हनुमान मुद्री का प्रभू ने किया प्रदान आप भी मुझे को दो पहचान साला सर के श्री हनुमान भगतों का करते कल्यान सेवक जन को विजय दिलाते भगतों के बिगडे बाद्य बनते प्राण रक्षा भगतों की करते भगत जनों की संकट हरते जो भी इनको भोग लगाते मनवांचित वो पल भी बादे मेहंदीपुर के प्यारे बाला खोल देते पिसमत का ताला सभी दुखों को दूर भगाए सब कष्टों को प्रभो मिटाए भूत प्रेत की बाधा हरते हर बांजन की गोद को भरते पाला जी का ध्यान जो धरते उनकी इच्छा पूरी करते अमर है कल युग में हनुमान संकट मोचन क्रिपानी धान मंगलवार कवरत जो करते अजमत उनके संकट हरते जो भी सुने यह अमरत धारा सोनर उतर जाए भव पारा एकिस दिन जो ध्यान लगाए मजवांचित पल मोजन पाए लाल देह लाली लसे अरुधरी लाल लंगोर बजर देह दानव दलन जै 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 कपि सोर